भगवान कृष्ण के जीवन से यह बात हम सभी को सीखनी चाहिए। दोस्तों, जन्माष्ट में केवल कानहा के जन्म का दिन नहीं है। संसार में प्रेन और कर्तव्य के नियमों के अव्तरण का भी दिन है। राधा के हृदय में प्रेन स्पंदन उत्पन करती एक मधुर वानी है, क्रिश्ण तो महाभारत में रत पर सवार अर्जुन को ललकारती एक उत्तेजना और तेज से भरी आवाज भी है क्रिश्ण। संसार का यह नियम है, जब अंधकार छाएगा तो कहीं दूर सूरज भी जन्म लेगा। जब अन्याय सिर उठाएगा तो उसका अंत भी कहीं से शुरू होगा। बरबरता शिखर पर होगी तो उसे मिटाने का साहस भी धर्ती पर ही जन्म लेगा। हमारी धर्ती का ही नियम है, जिस पर संसार्टिका है, तो उस अराजक्ता में उम्मीद का जन्म लेना ही, तो जन्मश्टमी है। कंस के अत्याचार के विरुध जन्म लेने वाली आवाज है जन्मश्टमी। यह सिर्फ एक क्योहार नहीं, हमारी संस्कृती और परंपरा की पहचान है। अन्याय अहंकार अराजक्ता के विरुध एक आंदोलन है। भगवान श्री कृष्ण का जन्म लेना ही, हर मायूस दिल में उमंग और उम्मीद का भर जाना है। जन्मश्टमी पर एक बात कानहा ने हमें सिखाई है। अध्यात्म और कूटनिती के बीच का रास्ता है। अन्याय के विरुध जीवित रहना। अपने को सुरक्षित रखना। अपने विचारों को परिपक्व होने देना। अपने को पोशन देना और अपनों के बीच रहना। जन्मश्टमी की रात ही हमारे कानहा को देवकी का आचल छोड़ना पड़ा। क्या इस पीडा को नहीं समझा जाना चाहिए। जन्मी से विचरते शिशु की आवाज को सुने बिना व्यर्थ जाने देना चाहिए। नहीं यहीं तो कानहा ने पहला संदेश दे दिया था कि बड़े लक्षे के लिए संसार के लाब के लिए शांती की स्थापना के महामार पर पहला कदम है त्याग। गोपान ने बतला दिया कि अराजक्ता के विरुद्ध खड़े होने की पहली आवश्यक्ता है। स्वय को जीवित रखना और अन्याय के विरुद्ध सगे संबंधियों से भी लड़ना पड़े तो लड़ना। यहाँ एक बात और समझने की है। यदि भगवान कृष्ण स्वया अपने अत्याचारी मामा कंस के विरुद्ध न खड़े होते तो महाभारत के युद्ध में अर्जुन को अपने अन्याय भाईयों के विरुद्ध खड़े होने का संदेश कैसे देते। केवल कानहा के जन्म का दिन नहीं है। संसार में प्रेम और कर्तव्य के नियमों के अवतरण का भी दिन है। राधा के हृदय में प्रेम स्पंदन उत्पन करती एक मधुर वानी है। कृष्ण तो महाभारत में रत पर सवार अर्जुन को ललकारती एक उत्तेजना और तेज से भरी आवाज भी है। कृष्ण गायों को चराते गोपियों के बीच बांसुरी बजाते कृष्ण हैं तो दूसरी और सुदर्शन चक्र चलाते भी कृष्ण है। यह जो जीवन के दो छोर हैं यही जन्मश्टमी का संदेश है। एक और जन्म का उत्सव है तो देवकी से दूर होते कान्हा भी है। माता यशोदा का प्रेम और नंद की छाव भी तो है। कान्हा का जीवन ही तो संदेश है कि सब दिन एक तरह नहीं रहने वाले ये दिन भी चलते जाएंगे। बस तुम उस लक्ष को थामे रखो जिसके लिए तुमने जन्म लिया है। जन्मश्टमी हमें संदेश दे रही है कि कान्हा के अध्यात्म को देखो यही वह कारण है जो रस्खान के दिल में खुश्बू डालता है। रहीन को महकाता है, ताज बीबी को कहने को मजबूर करता है। छैल जो छबीला, सब रंग में रंगीला, बड़ा चित का अडीला कहूं देवतों से न्यारा है। मौलाना हसरत मोहानी, जीवन भर कमर में बांसुरी लगाएं नमास पढ़ते रहे। हर साल हज करते तो, हर साल व्रिंदावन जाते। कानहा के जीवन का यह ध्यात्म आज तक हमें जोडे है। तभी तो कोई फैसल खान आज भी नंद की पावन गलियों में कानहा प्रेम में मतवाला घूंता है, तो कोई हैदर अलवी आज भी लिख रहा है कि मुझे अपनी निगाहों के पास रहने दे। गर तू कृष्ण है मुझे सूर्दास रहने दे। तो दोस्तों उम्मिद करता हूँ कि आपको विडियो पसंद आया होगा। और आप हमारे चैनल पर नए हो तो विडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करे। आपके एक लाइक से ही हमें प्रेणा मिलती है और हम मोटिवेट होते हैं। धन्यवाद